Pitroda's statement.
आ, ऐसा है, आज मैंने स्टेटमेंट देखा ये Sam Pitroda का, कैसा व्यक्ति है पता नहीं है। उन्होंने बोला कि North East का लोगों को चाइनीज जैसा देखता है। मेरा चेहरा मैंने, मैंने आईना में देखा और मैंने ही मेरा पता चला कि मुझको आसामी जैसा लगता है, मुझको इंडियन जैसा लगता है, कोई तरफ से मुझको चाइनीज जैसा नहीं देखता है। पता नहीं वो व्यक्ति का क्या है, आ, एक रेसिस्ट कमेंट है, हमें दुख देने वाला कमेंट है। और चाइनीज का साथ हमारा सिमिलरिटी ढूंढ के what he try to prove, पता नहीं उनका दिमाग में क्या है। लेकिन एक बात जरूर है, rahul gandhi का एरे गेरे में जो भी लोग रहता है उनका जो North East का ऊपर जो उनका दृष्टि है या North East को जो देखने का जो उनका तरीका है, ये बहुत ही गलत है। वो हमेशा North East का लोगों को इंसल्ट करता है, कभी बोलेगा ये चाइनीज जैसा दिखता है, कहीं बोलता है क्या वो भारत में है, कहीं ऐसे वो हर, हर टाइम rahul gandhi और उनका जो एरे गेरे में लोग रहता है North East को इंसल्ट करते ही रहते हैं। और ये जो Sam Pitroda का आज जो बयान आया, ये रेसिस्ट है, कंडेमेबल है और शोभा भी नहीं देते हैं। और मैं Sam Pitroda को बोलना चाहता हूं कि आप कभी North East में आए नहीं आए पता नहीं, बट North East का लोग जो है, हम लोग प्राउड इंडियन है। और मैं बोल सकता हूँ as a Assamese, I am a proud Assamese. Manipuri लोग बोलेगा we are a proud Manipuri, Nagas will speak that they are proud Naga, but yet we are proud Indian.
So,
कभी हमारा आप इंडियननेस को या हमारा जो नेशनलिस्ट, हमारा जो इमोशन है, सेंटिमेंट है, इसको आप चैलेंज मत कीजिए।
so if people go to other state as well, they also get some remarks like Chinese, like Northeast people. What as the face of Northeast, what would you like?
देखिए वो था, that was the, that was the story of 10 years back. अभी वो नहीं बोलते हैं, that we have overcome that racism. Last 10 साल में मोदी जी का जो एक प्रयास हुआ North East को मेन स्ट्रीम करवाने में, वो सफल हुआ। आज कोई, आज रेसिज्म का कोई केस आते ही नहीं। बट अगर रेसिज्म Sam Pitroda rahul gandhi शुरू करेगा तब तो पूरा देश में और फैलेगा। ये जो हमने जो स्टोरीज को हमने क्रॉस करके आया 10 साल पहले, इसको हमने समाप्त किया, लोगों, लोगों ने समझने लगा कि North East is a integral part of this country और कोई लोग चाइनीज जैसा नहीं दिखता है। हमारा एक अपना फेसर है, जैसे तमिलनाडु का लोगों का एक अपना कलर्स है, अपना फेसर है, नॉर्थ इंडियन का लोगों का होगा, ईस्ट इंडिया का लोगों का होगा, North East का लोगों का होगा, but these are origin to India. ये इंडिया का ही कलर है, ये इंडिया का ही चेहरा है, ये इंडिया का ही आपका फिजिकल जो भी अपीयरेंस है, it is it is essence is truly Indian. तो ये जब Sam Pitroda वो नहीं समझता है, जो rahul gandhi का सबसे करीब एडवाइजर है वो नहीं समझता है, तो बाकी लोग तो नहीं समझना है। वेरी इट इज, आप you can appreciate that.
rahul gandhi Oxford में जाकर के इंडिया का डिवाइड करने का बात करते हैं और यहाँ पर Sam Pitroda टुकड़े टुकड़े प्रोपागेंडा एक चला रहा है क्या?
देखिए, Sam Pitroda और rahul gandhi दो व्यक्ति नहीं है। rahul gandhi का फ्रेंड, फिलोसोफर, गाइड्स है Sam Pitroda. वो जो inheritance tax का बात बताया, कांग्रेस ने क्या अभी तक उनको इंडियन ओवरसीज कांग्रेस का पोस्ट से हटाया क्या? आज भी हमारा North East का लोगों को इतना इंसल्ट करने का बाद जयराम रमेश ने क्या ट्वीट दिया है कि हम इस, इससे एक नहीं हूं। But what about the next step? Why you are not disowning him? Why you are not throwing him out from his post? And what capacity is speaking? उसका क्या है? तो वो तो खुद ही अपना नाम भी चेंज करके बैठा हुआ है। उनका नाम अलग है, मैंने अभी गूगल करके देखा, उनका नाम ही अलग है। वो खुद अपना नाम चेंज करके बैठा हुआ है। जो अपना पिता माता जी ने जो नाम दिया है वो नाम को ही वो चेंज कर सकता है, वो तो देश को भी टुकड़े टुकड़े कर सकता है।
Sir, uh, Congress also uh, make a, makes a distance, and uh, today uh, Priyanka Gandhi said that the uh, pm modi has actually uh, uh, in the, uh, placed a full toss on this useless issue.
नहीं, ये यूजलेस इश्यू कैसे है? ये हमारा इमोशंस का साथ जुड़ा हुआ है। आप यूजलेस बोलेगा, हमें, हमको चाइनीज बोल देगा और आप बोलेगा दिस इज यूजलेस। किसी को आप अफ्रीकन बोल देगा और आप बोलेगा दिस इज यूजलेस। प्रियंका गांधी के लिए वो यूजलेस हो, सक, हो सकता है, बट करोड़ों North East का लोगों के लिए वो यूजलेस नहीं है। आप किसी को बोल देगा वो साउथ अफ्रीकन जैसा दिख, दिखता है, यार इसका मतलब क्या है? मतलब क्या है? You are, you are completely advocating racism और आपके लिए वो यूजलेस है। तो प्रियंका गांधी के लिए यूजफुल कौन सा है? सोनिया गांधी कितना बड़ा है, rahul gandhi कितना बड़ा है, गांधी फैमिली कितना बड़ा है, दैट इज यूजफुल, और हम लोग यूजलेस। ये क्या बात बताता है?